राधे राधे, हरे कृष्णा। सभी विद्यार्थियों को राधे राधे, हरे कृष्णा। मैं Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. Hindi से तैयारी करने वाले सभी विद्यार्थियों का मेरे यूट्यूब चैनल Kavita Maheshwari पे बहुत बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। और जैसा कि आज यहाँ पर आपको स्क्रीन पर हिंदी से रिलेटेड कुछ भी नहीं दिख रहा है, जी हाँ, आपको कुछ अलग दिख रहा है, तो मैं आपको बता दूँ, मैंने अपना वादा पूरा किया। जैसा कि मैंने आपसे हमेशा कहा है, जब मैं हिंदी पढ़ाती हूँ या जब भी मेरा वीडियो आता है तो शुरू से मैंने आपसे एक बात कही थी कि मैंने जो खुद अपने हाथों से नोट्स बनाए हैं आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड के फर्स्ट पेपर जीके के लिए, जो भी मेहनत मैंने की थी, जितना भी मैं कर पाई थी, जो नोट्स मेरे हाथों से बने हुए, मैं आप सभी तक वो एज ए पीडीएफ फॉर्म में ज़रूर पहुंचाऊंगी और मैं उस वादे को आज पूरा कर रही हूँ। ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, ये है आपका जो आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड है। उस आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में एक पार्ट आता है आपके इसमें, आप समझ गए होंगे ये किसका पार्ट है। अगर आप सोच रहे हैं तो ये क्या है, बिल्कुल जी हाँ, ये है स्कूल मैनेजमेंट, शैक्षिक प्रबंधन का पार्ट, बहुत बड़ा हिस्सा, जो कि फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करने वाले हर स्टूडेंट के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि पूरे पंद्रह प्रश्न आपके स्कूल प्रबंधन से आते हैं फर्स्ट ग्रेड के फर्स्ट पेपर में। ठीक है, तो मैंने अपने कहे अनुसार अपने वादे को पूरा किया है और ये नोट्स हैं, ये मेरे द्वारा बनाए गए हैं। मैंने खुद अपने हाथों से इन नोट्स को बनाया है बैठ के, और अब मैं ये पीडीएफ फॉर्म में जो है वो मैं आप तक पहुंचा रही हूँ और मुझे उम्मीद है कि ये काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए, काफ़ी ज़्यादा सहायक होंगे। बस एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये मैंने बनाए थे, मैंने जब दो हज़ार अट्ठारह की वैकेंसी आई थी और 2020 में ये एग्ज़ाम हुआ, तो ये उस वक्त के हैं। अब इसमें अगर कोई नए चेंजेस हुए हैं तो वो आपको अपने लेवल पे देखने हैं, क्योंकि हर दिन नए नए चेंजेस होते रहते हैं, ये आप भी अच्छे से जानते हैं। और इसके लिए मैंने आपको एक चीज़ बता दी थी कि जब आपकी वैकेंसी आ जाए और वैकेंसी आने के बाद आप मार्केट से जाके, जब आपकी एग्ज़ाम की डेट आ जाती है उसके तीन या चार महीने पहले आप मार्केट जाके और राठ पब्लिकेशन की जो बुक है आप उसे ले आए, ताकि उसमें जो भी नए नए चेंज हुए हैं वो सारे आपको उसके अंदर मिल जाएंगे, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि राठ पब्लिकेशन ही मैंने पढ़ा था और उन्हीं से मैंने ये नोट्स शॉर्ट नोट्स के रूप में बनाए थे। राठ अपने आप में शॉर्ट नोट्स है, लेकिन उसे भी मैंने छोटा कर दिया और मेरे इन नोट्स में आपको राठ का मैटर तो मिलेगा, लेकिन गूगल, विकीपीडिया और भी जहाँ से सोर्सेज में ढूंढ पाई थी उस वक्त जितने भी मेरे शोध चले थे तो वहाँ से सबसे मैंने इकट्ठा करके और यहाँ पर एक जगह मैटर बना लिया था। ये उस वक्त के नोट्स हैं, आप इन्हें पढ़िए। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आएंगे, क्योंकि वैसे तो देखो दूसरों का लिखा हुआ हमें समझ नहीं आता है, लेकिन अगर आपको समझ आ जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो आप मुझे बताइएगा कि आपको ये नोट्स कैसे लगे, क्या लगे। बहुत मेहनत करके बनाए हैं, कम से कम भी चार से पाँच महीने लगे मुझे इन नोट्स को बनाने में। मेरी जीवन भर की पूंजी है ये, जो भी अपने हाथों से मैंने बनाया है, बहुत मेहनत करी है। खाली एक किताब का सहारा नहीं लिया, जहाँ से जो भी सोर्स मुझे मिला, जहाँ दिमाग लगाना पड़ा, सब जगह लगाया, तब जाके ये एक जगह इकट्ठे हो पाए। और मैंने जो आपसे कहा था वो मैं पूरा कर रही हूँ। उम्मीद है कि आपने भी जिस भावना से आप मुझसे जुड़े और सिलेक्शन लेने की भावना से, तो आप इस बार ज़रूर लेंगे। अच्छे से पढ़िए, मस्त होके पढ़िए, पूरे जुनून और जोश के साथ पढ़िए। ये मैं आपको बता देती हूँ, पहला देखो शुरू जो है वो डाइस से है, है ना, आप कंफ्यूज मत होना। मैंने सबसे पहले क्या किया, डाइस वाला पार्ट बना दिया। जब आप राठ लेके आएंगे वहाँ पर अलग से होगा जो भी होगा, पर मैंने स्टार्टिंग डाइस से कर दी थी, तो आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो कि मैम ये बीच में से कैसे, मुझे जहाँ से जैसे समझ आया, जो चैप्टर मुझे लगा इम्पोर्टेंट है और जो इजी है, तो मैंने वहाँ से बना दिया था। अस्सी पेज में पूरा शैक्षिक प्रबंधन मैंने समेटने की कोशिश की है, पूरा पिचहत्तर से अस्सी पेज के अंदर। तो ये पूरी की पूरी है डाइस, डाइस तंत्र, डाइस प्रेषित प्रणाली, सेमिस, you dice, you dice का क्षेत्र, यू डाइस की सूचनाएं, DISE code, DCF, BRC block संदर्भ केंद्र, बीआरसी का गठन कैसे होता है, बीआरसी के कार्य क्या है, है ना, पीईईओ यानी जिसे पदेन पंचायत प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी है, ये क्या है, विद्यालय प्रबंधन और विकास ये कैसे होता है, आदर्श विद्यालय योजना, समन्वित विद्यालय योजना, आदर्श स्कूल समन्वित स्कूल, एसएमसी जो कि विद्यालय प्रबंध समिति है, एसएमसी के उद्देश्य, इसमें जो सभाएं होती है किस प्रकार की होती है, साधारण सभा है, कार्यकारिणी सभा है, बैठक कैसे होगी, कार्यकारिणी की कब होगी, साधारण की कब होगी, दोनों समितियों के अध्यक्ष कौन है, उपाध्यक्ष कौन है, है ना, ये अध्यक्ष के कार्य है, उपाध्यक्ष के कार्य है, सचिव के कार्य है, समिति कोष कैसा होगा, एसएमसी के कार्य क्या-क्या होंगे, ये सारी चीज़ें जितना मतलब आप ये देख लीजिए कि जो ये नोट्स है और जो उस वक्त का पेपर है, आप अपनी टेबल पे रख लीजिए। पंद्रह ही प्रश्न आपको इन नोट्स से बिल्कुल मिल जाएँगे, कहीं भी बाहर से एक भी प्रश्न नहीं है, चाहे तो आप मैच कर लीजिए, देख लीजिए। हाँ, जो नए चेंजेस हुए हैं उनके लिए मैं आपको फिर कह रही हूँ कि आपको उसके लिए कोई भी एक बुक मार्केट से लानी होगी और यहाँ पर आप करेक्शन कर लीजिएगा जो भी नया नया ऐड हुआ है। तो बहुत ध्यान से आपको इनको पढ़ना होगा, जहाँ पर भी कुछ नया है उसे आपको ऐड करना होगा। आप चाहें तो अपने हिसाब से, जैसे ये आपको पता चल गया, ये मैंने भेजा है, अब आपको इसको पढ़ लेना है, समझ में आ जाएगा। फिर आप खुद से अपने हिसाब से भी अपने नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हैं, है ना। आपको एक पैटर्न मिल चुका है कि नोट्स कैसे बनाए जाते हैं, तो आप ये देख सकते हैं और उसके बाद आप भी खुद अपने हिसाब से भी नोट्स बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि आप यही पढ़ें। तो ये देखिए, हर एक चीज़ को बहुत बारीकी से मैंने लिखा है, बिल्कुल नोट्स बना के, कहीं डायग्राम बना के, कहीं क्या करना था। तो बहुत मेहनत लगी थी इन सब में और पूरी पीडीएफ बनाने में भी मुझे बहुत टाइम लगा, क्योंकि आप भी जानते हो जब हम किसी काम को हाथ में लेते हैं तो उसमें पूरा समय दान देना पड़ता है। और एक मैंने शैक्षिक प्रबंधन के बनाए, ऐसे ही मैंने जो इंडियन हिस्ट्री है, हमारा जो पंद्रह नंबर का पार्ट है, पंद्रह प्रश्न तो आपके स्कूल मैनेजमेंट के आते ही हैं, पंद्रह प्रश्न आते हैं आपके भारतीय इतिहास और राजस्थान के इतिहास से रिलेटेड। उन पंद्रह प्रश्नों के भी मैंने अपने हाथों से शोध कर करके नोट्स बनाए, जिसमें कुछ मैंने अजय चौधरी जी सर है उनके यूट्यूब चैनल से सहारा लिया था, और उसके बाद मैंने आरबीएससी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की किताबें पढ़ी थी। तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान, अजय चौधरी जी सर, इन सबसे मिला के और भी मुझे जहाँ से जो मिला, गूगल, विकीपीडिया, जो मेरी एक आदत थी शोध करने की, वहाँ से सबसे उठा के और एक जगह इकट्ठा किया। तो पंद्रह नंबर सबसे बड़ा पार्ट हमारे स्कूल मैनेजमेंट का है और पंद्रह ही आपके राजस्थान की हिस्ट्री और आपके भारत की हिस्ट्री का है। इन दोनों के मैंने नोट्स बनाए। साइंस के लिए <clears throat> विद्यार्थी पूछ रहे हैं मैडम कहाँ से पढ़े, <clears throat> sorry, तो साइंस जो है वो आपको कक्षा नौ और कक्षा दस जो हमारे आरबीएससी में चलती है या फिर अभी जो एनसीईआरटी चल रही है, जो अभी स्कूल में चल रहा है, वहाँ से आप पढ़ लीजिए, वो कवर हो जाएगा। कहीं ज़्यादा डीप जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो जो मेरे पास है, एक पूरी कोशिश है मेरी कि अब मेरे, मैंने जो आपसे कहा है मैं उस वादे को पूरा करूँ, मैं आप तक हर वो चीज़ पहुँचाऊँ जो मैंने अपने प्रयास से बनाई है, जिन्हें पढ़ के मैंने व्याख्याता की एक सीट ली है, तो वही एक कोशिश है मेरी। तो ये शैक्षिक प्रबंधन यानी स्कूल मैनेजमेंट के वो नोट्स हैं जिनके लिए मैंने आपसे कहा था।
पंजीयक शिक्षा विभागीय परियोजनाएँ। देखिए बहुत लंबे हैं, सारा मैं पढ़ नहीं पाऊँगी। ये आप यूट्यूब चैनल पे देख लीजिए और मैं मेरे टेलीग्राम पर इनको पोस्ट कर दूँगी। तो आप टेलीग्राम से जाकर इनकी प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर अपने हाथों से लिख सकते हैं। और जब आप ये नोट्स प्रिंट आउट निकाल के ले लें या फिर अपने हाथों से लिखने का सोच रहे हैं तो फिर प्लीज़ साथ में मार्केट से एक नई बिल्कुल लेटेस्ट कोई भी शैक्षिक प्रबंधन की एक गाइड लेके आ जाएँ, चाहे राठ हो या और भी आपको जो मुकेश जी पंचोली है वो भी काफ़ी अच्छा पढ़ाते हैं, उनकी भी बुक हो। और उसके बाद ही आप इन्हें लिखना शुरू करें। और जो चैप्टर आप इसमें से पढ़ रहे हैं, है ना, जो भी चैप्टर, जैसे आपने चैप्टर लिया मेरे नोट्स में से विद्यालय विकेंद्रीकरण, तो आप क्या करें, जो भी बुक आप मार्केट से लाएँ, चाहे राठ पब्लिकेशन हो चाहे मुकेश जी पंचोली सर है वो, उनके उसमें भी आप इस विद्यालय विकेंद्रीकरण को खोल दीजिए और दोनों को साथ लेके फिर पढ़िए। क्या पता कुछ नया चेंज आया हो तो फिर आप उसको इसमें ऐड कर सकते हैं। इससे क्या होगा, गलती नहीं होगी और आप गलत चीज़ें नहीं पढ़ोगे, क्योंकि ये पहले के बने हुए नोट्स हैं। वैसे तो काफ़ी चीज़ें सही है, कुछ ही अमेंडमेंट होते हैं, ज़्यादा नहीं होते, लेकिन साथ में रख के पढ़िए। काफ़ी बड़े हैं ये, अभी तक हम पेज नंबर 26 तक ही आए हैं, ऐसे 80 पेज है, तो ये आप नोट्स देख लें। शाला मानचित्रण, जैसे आपने शाला मानचित्रण मेरे नोट से उठाया तो आप साथ में इसे एक गाइड से उठा लीजिए। कोई भी राठ है या मुकेश पंचोली जी सर की जो भी बुक है, वहाँ इसको सिमिलर खोल के रखिए और उसके बाद आप पढ़िए, आपको पता चल जाएगा कि कुछ चेंज हुआ है नहीं हुआ है। हुआ है तो इसी में लिख लो, नहीं हुआ है तो ठीक है, और अलग से खुद के बना रहे हो तो वहाँ लिख लो। ये इसके उद्देश्य, निर्माण कार्यों के चरण, नज़री नक्शा। अब है संस्थागत नियोजन, ये भी अपने आप में एक पार्ट है, ठीक है। ये इसकी विशेषताएं, इसके क्षेत्र, विद्यालय योजना, ई एम आई एस अपने आप में एक टॉपिक है, शैक्षिक प्रबंध सूचना प्रणाली। तो जब भी ये नोट्स पढ़ें, साथ में अभी की जो न्यू एडिशन की जो भी बुक है उसको साथ में पेजेस को खोलें। वैसे तो सब एक जैसा ही है, बारीकी से कुछ चेंजेस है तो आप उसको इसमें ऐड कर सकते हैं। ये है निपा, ई एम आई एस के कार्य, अभिकरण N C R T N C T E C MAT B T E T यानी कि BIET B I E T sorry B I E T BIET. शिक्षक, शिक्षा से संबंधित संस्थाएँ कौन कौन सी है? N C T E R I E regional institutes of education क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान S I E R T नौ विभाग, ठीक है? कार्य क्या क्या है? डाइट डाइट क्या चीज़ है? डाइट के उद्देश्य, शैक्षिक प्रौद्योगिकी E T P and M इसके जो भाग है वो सारी बातें हैं। आई ए एस सी उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान institute of advance study in education. I A S C Rajasthan में कहाँ कहाँ है? कॉलेज ऑफ टीचर एजुकेशन, कितनी, ये ध्यान रखिएगा, इनकी फुल फॉर्म पूछी जाती है अक्सर परीक्षाओं में। ये जो आप छोटे छोटे टर्म देखना E M I S, DIET, C T E, इनकी फुल फॉर्म कितनी, पिछली बार परीक्षा में पूछा गया था सी टी ई की फुल फॉर्म क्या है, तो एक ऑप्शन में तो दिया गया कॉलेज ऑफ टीचर एजुकेशन और दूसरे ऑप्शन में दिया गया कॉलेज फॉर टीचर एजुकेशन। खाली फ़र्क क्या था, ऑफ और फोर का। अब जिसने ढंग से पढ़ा होगा वो तो इसको करेक्ट करेगा और बाकी वो कंफ्यूज हो जाएगा, ऑफ आएगा कि फोर आएगा। तो बहुत ध्यान से पढ़े, बहुत ढंग से पढ़े। राजस्थान राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल, ठीक है, और इसके कार्य क्या क्या है पाठ्य पुस्तक मंडल के? विशिष्ट प्रकार के विद्यालय, कौन कौन से विद्यालय होते हैं? सैनिक स्कूल, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल, है ना, पब्लिक स्कूल, ये तीनों अलग अलग। सैनिक, आरएमएस और पब्लिक तीनों में क्या है, ये टेबल बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा, इसी से प्रश्न आता है। केजीबीवी, कस्तूरबा गांधी विद्यालय और मॉडल स्कूल जो कि अभी खुला है, और हो सकता है जैसे ये मॉडल स्कूल है, अब आपके इसमें एक नया टॉपिक और ऐड हो जाए, महात्मा गांधी स्कूल, जो अभी पहली से बारहवीं इंग्लिश मीडियम गवर्नमेंट खोल रही है इसी सेशन से, है ना। इवन जो स्कूल्स है वो भी अलॉट कर दिए गए इसी सेशन से, Mahatma Gandhi English medium school भी खुल जाएगी के वी एस की तर्ज पर। ये एक नया टॉपिक और ऐड हो सकता है आपके, तो ध्यान रखिएगा इसका।
वैकल्पिक विद्यालय, शाला दर्शन, है ना, एक दर्शन है, दर्पण है, ठीक है, समग्र शिक्षा अभियान, ये सारे नोट्स है, बहुत ही अच्छे हैं, बहुत मेहनत करके बनाए। ये सारी बैठक है, बैठक से रिलेटेड हमेशा प्रश्न आता है, पुराने पेपर में भी आप उठा के देख लेना, बैठक से रिलेटेड प्रश्न आया है कि एसएमसी की बैठक कब होती है। S I E R T राज्य शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण संस्थान। R S C E R T के कार्य क्या हैं? शिक्षा के क्षेत्र में नवाचार, देखो तीन नवाचार हुए, तीनों को बहुत अच्छे से पढ़ना है, ज्ञान दर्शन, ज्ञानवाणी, ये सारा, ठीक है ना, ये बहुत ढंग से पढ़ना है। एडुसेट, सैटेलाइट, बहुत ढंग से पढ़ना है इनको। जिला शिक्षा सूचना प्रणाली, डाइस क्या है? देखो DIET, D I E T, DIET अलग है और D I S C DISE अलग है, तो ये छोटे छोटे टर्म आपको ध्यान रखने होंगे। बालिका शिक्षा फाउंडेशन बहुत वेरी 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 इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत सारी योजनाएं इसके अंदर, आपकी बेटी योजना, इंदिरा प्रियदर्शिनी योजना, हमारी बेटियां योजना, निःशुल्क साइकिल वितरण योजना, ट्रांसपोर्ट वाउचर योजना, है ना। अब है B R C, block resource centre. Rajasthan राज्य पाठ्य पुस्तक मंडल की स्थापना, आर एस टी बी, जो स्कूलों में निःशुल्क आती है ना पुस्तकें बच्चों के लिए, वो वाला। संस्थागत नियोजन, ये अपने आप में एक पार्ट है। क्षेत्रीय शिक्षा संस्था आर आई, एक देखो आर ई आई अलग है और एक आर आई ई अलग है, ये टर्म बहुत बारीकी से पढ़ने हैं। आर ई आई ये अलग है और आर आई ई मैं फिर बता रही हूँ ये अलग है। एक टॉपिक इसी में आएगा आपका आर ई आई, वो अलग है, ठीक है, और एक ये आर आई ई ये बिल्कुल अलग है। डाइट, देखो डाइस अलग आया, डाइट अलग आया। उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान आई ए एस सी, तो ये सारे नोट्स है। ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009, आर टी ई एक्ट 2009, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। ये एक एक चीज़ मैंने बहुत डिटेल से दी और इससे रिलेटेड दो प्रश्न अभी जो 2018 का एग्ज़ाम है जो 2020 में हुआ पूछा गया है। पेपर ज़रूर साथ रखना एक बार के लिए। जब ये यूट्यूब पर वीडियो आप देख रहे हैं तो आप पेपर साथ लेके बैठना, और जब telegram chenel पर इसे मैं पोस्ट कर दूँ और वहाँ से जब आप प्रिंट आउट निकलवाओ तो पुराने पेपर से ज़रूर मैच करना, एक भी प्रश्न आपको इनसे बाहर नहीं मिलेगा।
ये पूरे आरटीए जिसकी सारी धाराएँ लिखी है, देख लो आप। धारा number one, two, three, four, five, six, सारी धाराएँ और इन धाराओं के अंदर क्या है, यही परीक्षा में पूछा जाता है कि इनके अंदर, ठीक है, ये सारा लिखा है मैंने। पूछा जाएगा कि एक किलोमीटर में, यानी कि एक से पाँच तक का विद्यालय है, छः से आठ का विद्यालय दो किलोमीटर तक, ये किस धारा में? धारा छः में। ये सारी धाराएँ हैं, टोटल अड़तीस धाराएँ। आईसीटी, ये आईसीटी जो है ये फर्स्ट ग्रेड के विद्यार्थियों के जो मनोविज्ञान है उसके अंदर भी एक बहुत बड़ा पार्ट है, पूरी एक यूनिट है आईसीटी, जिससे पांच प्रश्न आएंगे। ये आईसीटी वही है और ये आईसीटी आपके शैक्षिक प्रबंधन में भी है, तो बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है ये। आईसीटी आपके मनोविज्ञान में भी आएगा और एक ही आईसीटी आपके यहाँ भी आएगा। देखो इशाला, दर्शन, दर्पण और ये अलग अलग चीज़ें हैं। रमसा बरियासी पेज में ये पूरे नोट्स सारे, ये देखिए एटी टू बरियासी पेज के ये नोट्स हैं टोटल जो मैंने बनाए। और लास्ट में मैंने एक पेज खाली छोड़ा और इस पर लिखा है राठ पब्लिकेशन, क्योंकि मैंने यही बुक पढ़ी थी। और मुकेश जी पंचोली है, उनकी भी बुक है, वो भी मार्केट में अच्छी है, कोई सी भी ले आइए, ठीक है। जैसा मैंने कहा था वैसा मैंने पूरा किया, अब बारी आपकी है, आप कितना कर पाते हैं। राधे राधे, हरे कृष्णा।